हेलो फ्रेंग्स वेलकम टू अनदर एपिसोड आप फोर ब्लॉग्स दिस इस मी और होस्ट नितन तो गाइस आज एक बहुत ही महत्पूर्ण टॉपिक के उपर हम लोग बात करने वाले हैं वह है रोयल एंफिल्ड की डिलिवरीज को लेके तो आज इसके उपर पूरा अपड मेकैनिजम में क्या डिलिवरीज बहतर हो रही है या हो जाएंगी या क्या होने वाला है तो इसके उपर करेंगे आज पूरी बात लेकिन उससे पहले जिन्हों नहीं अभी तक चानल को सब्सक्राइब करा है प्लीज काईस चानल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो तो गैस आपको बतातूं कि रॉयल एंफील्ड जैसा कि आपको पता है कि पिछले साल ड्यूरिंग कोविड लॉक्डाउन और कोविड के बाद पोस्ट कोविड ओपनिंग डिलिवरीज को लेके काफी जादा इशूज आ रहे थे और मेंली जो डिलिवरी के इशूज थे व जहेद चल लही थी या क्या सकते हैं आपकी काफी जादा पुश था कि रॉयल एंफील्ड के कस्टमर्स पुश कर रहे थे गाडियों में प्राइज बार बार बढ़ रहे थे लेकिन गाडियां वेलेबल नहीं थी तो प्रॉब्लम कहा थी गाईस प्रॉब्लम थी सेमी कंड क्रिक्टर में अबॉयल एंफिल्ड की कि अगर हम बात करें मेटियोर की तो मेटियोर में सेमी कंड़क्टर चिप से चार पांच जगए होती है एक्या Г. ECU में यूज होती हैं, आपके normal ECU में यूज होती हैं, उसके बाद आपका जो console है उसमें यूज होती हैं और triple navigation में यूज होती हैं, तो ये वो चार जगे हैं जहांपे आपके ये semiconductor chips यूज होती थी, तो जसकी वज़े से आपको पताएगी पूरी दुनिया में shortage चल रही थी, तो जिसकी वज़े से Royal Enfield ने भी सफर किया, अब फिलहाल shortage को कम करने के लिए Royal Enfield ने 3-4 vendors से tie up किया है, एक जर्मेनी का vendor है, एक ताइवान है, एक चाइना है, तो ये 3-4 semiconductor के बहुत बड़े suppliers हैं, जो की अब market में आ चुके हैं, जिसकी वज़े से Royal Enfield की bikes की delivery पहले से काफी बहतर हो गई है, यानि कि अगर आप meteor जैसी गाड़ी भी book कराते हैं, तो अब तकरीबन 2-3 महिने के अंदर-अंदर ही आपको गाड़ी अगर आप Classic 350 की बात करें, तो Classic 350 भी तकरीबन 1-5 महिने के अंदर-अंदर आपको गाड़ी मिल जा रही है, अब इसी competition में add होने के लिए, एक और गाड़ी रेड़ी है आने के लिए जो की है Scram 411, अब Scram 411 जैसा कि आपको पता है कि उसका जो अब हम इस बार सबसे पहली और सारे अपडेट्स रॉयल इंफील्ड के थ्रू ही मिले तो थोड़ा सा आपको अपडेट्स आप देख रहे होंगे कि मैं आपको नहीं दे रहा हूँ, हलाकि गाड़ी बहुत अच्छी है, अब आपको बता देता हूँ, इस गाड़ी में क्या changes है, गाड़ी में सिर्फ हिमालियन का जो standard engine आता था वही engine है, थोड़ा सा design में change है, थोड़ा सा specs में change है, tire sizes में change है, और थोड़ा सा आपके console में change है, जैसे हिमालियन का आपको एक बड़ा wide meter मिलता था, वो meter console hut के scram में, आपको meteor का meter का console setup देखने को मिलेगा, अब अगर Royal Enfield ने इतना बड़ा कदम उठाया है कि scram 411 में meteor का पूरा meter का setup लगा रहे हैं वो, तो that means कि semiconductor की जो shortage है, वो काफी हद तक कम हो चुकी है, देखें लेकिन अगर जिस तरीके से अभी आप देख रहे हैं कि Ukraine और Russia के बीच में ये war जारी है, क्योंकि Ukraine, Russia जो है, वो सबसे बड़ा supplier है, semiconductor के raw materials का पूरी दुनिया में, तो अगर ये war continue रहती है, US जिस तरीके से प्रतिबंद लगाता जा रहा है, या क्या सकते हैं, आपकी sanctions लगाता चला जा रहा है, अगर इस तरीके से चला तो हो सकता है, कि आपको भविश्य में गाडियों के उपर जादा वेटिंग देखने को मिले, और हाँ एक चीज़ और आपको बता दू, बहुत ही important कि, क्योंकि ये war जारी है, तो you can expect कि काडियों के prices definitely 125% high होंगे ही होंगे April में, तो आप April में आप उमीद कर सकते हैं कि ये prices high होंगे ही होंगे, और and it is not just with Royal Enfield, but with all the other companies, including car manufacturers, bike manufacturers, जो भी है, सबकी price hikes आपको देखने को मिलेंगे, for a simple reason कि ये war की वज़े से बहुत जादा raw materials high हो गए है, like अगर आप देखें, aluminium ये अपने all-time high पे है, copper अपने all-time high पे है, अब ये सारी चीज़ें actually में utilize होती है, bike के production and manufacture में, तो जिसकी वज़े से अब आप उमीद कर सकते हैं कि ये गाडियां काफी जादा महिंगी हो जाने वाली हैं, और ये गाडियां आपको करीबन 5-6,000 रुपे तक का फरक देखने को मिल सकता है, इस segment में जो सबसे जादा least affected गाड़ी है, वो है हमारी standard 350 और bullet ES, यानि कि जिसे कि आप Electra भी कहते हैं, तो electric start जो है, वो ही दो गाड़ियां है, क्योंकि उसमें minimum semiconductors का usage है, और इनी गाड़ियों में आपको minimum waiting देखने को मिल रही है, तो अभी as of now कोई बहुत जादा shortage नहीं है, गाड़ियों की supply chain को manage करा है Royal Enfield ने, लेकिन अगर यह और आगे continue रहता है, तो definitely हम उमीद कर सकते हैं कि shortage दोबारा हो सकती है, and yes, prices की जान तक बात है, prices तो 100% आपको बड़े हुए April में देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे, तो यह एक छोटा सा update था, जो कि मेरे पास आया था, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों के साथी update को share किया जाए, आप लोगों को भी इसके बारे में अफकर कराया जाए, तो अगर आपकी गाड़ी की delivery planned है, तो उसे फटा-फट ले लिजे, without a doubt, क्योंकि April में आपको जादा पैसे खर्च करने पर सकते हैं, इसी गाड़ी के लिए, तो लाता रहूंगा आप लोग के लिए बहुत exclusive वीडियो और Scram 411 के उपर एक हम बहुत ही जल्दी एक exclusive walk-around review लाने वाले हैं, तो प्लीज बने रही है हमारे साथ, तो विद दिस नोट, दिस इस मी, नितिन और रिवेक साइनिंग आप फॉर व्लोग्स for the day, मिलेंगे आप से बहुत जल्दी एक और नहीं वीडियो में, till then stay tuned, stay safe, stay secure और अपना बहुत ख्याल में।